दोस्तों, लाइफ में सफल वही होगा जो जिसे पता होगा कि उसे जाना कहाँ पर है, जो Focused होगा उन चीज़ों को अचीव करने के लिए जो एक्चुअल में उसे सफल बनाएंगी। और सफलता बिल्कुल निर्भर करती है आपके Focused बिहेवियर पे। आपने अर्जुन को भी देखा था, वो Focus था मछली की आंख को लेकर, उसे मछली की आंख के अलावा कुछ भी दिख नहीं रहा था। तो ये एक तरह से सिंबल है कि आप लाइफ में तभी सफल होगे जब आपको निरंतर आपके माइंड में ये पता रहेगा कि आपको जाना कहाँ पर है। अगर आप लाइफ में कुछ अचीव करना चाहते हैं और वो हमेशा आपके दिमाग में नहीं चल रहा है तो इसके बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आप उसे अचीव भी नहीं कर पाओगे, क्योंकि वो जस्ट आपका एक थॉट था। जैसे छोटे बच्चे होते हैं, कभी वो डॉक्टर बनना चाहते हैं, कभी इंजीनियर बनना चाहते हैं, दूसरे दिन कुछ और बनना चाहते हैं। तो ये सेम उसी की तरह है, अगर आप अपने उस ड्रीम को रोज़ अपने जहन में नहीं याद करते हैं तो Focused बिहेवियर एक बिहेवियर है जो आपको सफल बनाएगा। और Focused बिहेवियर के साथ में एक चीज़ और ज़रूरी है जो आपके Focused attitude को बनाए रखती है, वो है कि आप अपने डिस्ट्रैक्शंस को पहचानें। दोस्तों, आप Focused हो, गुड है, आप Focused होके उन कामों को करते हो रोज़ जो आपको आगे तक पहुंचाएंगे, वो भी बहुत अच्छी बात है। लेकिन उन Focused कार्य को करते हुए कई बार आपको डिस्ट्रैक्शंस भी झेलने पड़ते हैं। मान लीजिए आप कोई पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन आपका मोबाइल आपके पास में रखा हुआ है और जैसे ही कोई मैसेज आएगा व्हाट्सएप पे तो आपका ध्यान पूरा का पूरा उस मैसेज पे चला जाएगा। मान लीजिए आप हेल्दी रहना चाहते हैं तो उसके लिए एक्सरसाइज करते हैं, पर जैसे ही आपके सामने फास्ट फूड आता है तो आप उसको भूल जाते हो, फास्ट फूड खाने लगते हो। सो, आपको सफल होने के लिए दो चीज़ें मैं मानता हूँ बहुत ज़रूरी हैं। एक तो आपका Focused बिहेवियर, जो आपको पता होना चाहिए कि आपको जाना कहाँ है, करना क्या है। दूसरा, उससे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ कि आपको अपने डिस्ट्रैक्शंस का भी पता होना चाहिए, जिससे कि जब वो आपके सामने आए तो आपको पता हो कि मुझे कहाँ पे रुकना है, किन चीज़ों को मुझे ना कहना है।